अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, welcome back to my channel. तो आज मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ बहुत ही ज़बरदस्त एंड डिलीशियस खुबानी का मीठा, जो बहुत ही आसान तरीके से बनाना बताऊंगी फ्रेंड्स मैं आपको। और वीडियो को बिना स्किप के पूरा देखिए। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं बिस्मिल्लाह करके। तो देखिए सबसे पहले मैंने यहाँ पर आधा किलो खुबानी ले ली है, जिसको हमने एक बर्तन में डाल लिया है इस तरीके से बड़े से बर्तन में। और इसको मैंने अच्छे से चार से पाँच पानी से धो लिया है फ्रेंड्स। यहाँ पर धोने के बाद इसमें देखिए यहाँ पर पानी डाल लेंगे हम। पानी हमें इसमें इतना डालना है फ्रेंड्स ताकि हमारी खुबानी अच्छे से डूब जाए इसमें। तो देखिए अच्छे से खुबानी डूब गई है यहाँ पर। अब इसको ढककर रख देंगे। मैं इसको दूसरे दिन बना रही हूँ तो मैं इसको रात भर के लिए भिगा रही हूँ फ्रेंड्स। तो आप कम से कम इसको पाँच से छः घंटे तो ज़रूर भिगाइए, अगर आप रात भर नहीं भिगा रहे हैं तो। तो देखिए मैं मैंने यहाँ पर इसको अच्छे से रात भर के लिए भिगा लिया था। तो देख सकते हैं आप यहाँ पर हमारी खुबानी इतने अच्छे से फूल गई है। यहाँ पर अच्छे से इस तरीके से फूल जाती है ये। तो देखिए अब इसको हम निकाल लेंगे एक प्लेट में यहाँ पर। तो देखिए फ्रेंड्स सारे खुबानी को हम यहाँ पर इस तरीके से प्लेट में निकाल लेंगे। तो देखिए सारी खुबानी को मैंने यहाँ पर प्लेट में निकाल लिया है और जो इसका पानी जो बचा हुआ है वो पानी को हमने फेंकना नहीं है, पानी को हम साइड में रख देंगे ढककर, इसका बाद में इस्तेमाल करेंगे हम। तो देखिए खुबानी में से हम यहाँ पर बीज निकाल लेंगे सबसे पहले। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर बीज आसानी से इस तरीके से निकल जाते हैं इसमें के। अच्छे से जब खुबानी इस तरीके से भीग जाएगी तो बीज आसानी से निकल जाएंगे। बीज को हमने दूसरी प्लेट में रख लेना है। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर दूसरी प्लेट में मैं इसको रख रही हूँ बीज को, और सारे हम बीज इसी तरीके से निकाल कर रख लेंगे फ्रेंड्स यहाँ पर। तो देखिए फ्रेंड्स बहुत ही आसान तरीके से ये खुबानी का मीठा बनकर रेडी हो जाता है और बहुत ही आसान ही आसानी से बना सकते हैं हम इसको। तो देखिए फ्रेंड्स सारे मैंने खुबानी के बीज अच्छे से निकाल लिया है और जो बीज है उसको मैं धोकर रख लूँगी साइड में, इसका हम बाद में इस्तेमाल करेंगे। अब देखिए जो खुबानी है, अब जो पानी हमने रख लिया था फ्रेंड्स यहाँ पर, वो सारी खुबानी को हम पानी में डाल लेंगे यहाँ पर और इसको गैस पर रख लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स मैंने इसको गैस पर रख लिया है। अब हम इसको हाई फ्लेम पर पकाएंगे तकरीबन पंद्रह मिनट के लिए। बीच बीच में मिक्स करते हुए पका लेना है हमें यहाँ पर। हाई फ्लेम पर ही हमें इसको पका लेना है। तो देखिए जब तक ये भीगती है, यहाँ पर मैंने बीज इसके धो लिए हैं। अब ये बीजों को हमने इस तरीके से फोड़ लेना है और इसके अंदर जो बादाम आता है वो बादाम को हम निकाल लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स बादाम को मैंने निकाल लिया है। आप चाहे तो ये बादाम को बॉईल कर कर इसका छिलका भी निकाल कर डाल सकते हैं, लेकिन मैं इसको ऐसे ही रख रही हूँ यहाँ पर। तो देखिए फ्रेंड्स बीच बीच में हमने इसको इस तरीके से मिक्स करना है। कम से कम ये दस मिनट हो गए हैं पककर। मैं इसको बीच बीच में मिला रही हूँ इस तरीके से। तो देखिए कुर्बानी अभी पूरी तरीके से गली नहीं है, ये अभी थोड़ी सी कसर बाकी है इसमें। हम इसको पाँच मिनट और पका लेंगे अच्छे से गलने तक है। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर कुर्बानी हमारी अच्छे से गल गई है। पंद्रह मिनट लग गए हैं इसको पकने के गलने के लिए और ये अच्छे से गल गई है, देख सकते हैं आप, और ये अच्छे से पक भी गई है। तो देखिए फ्रेंड्स अब हम इसमें डाल लेंगे यहाँ पर शक्कर डाल लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स मैंने यहाँ पर डेढ़ कप शक्कर डाल रही हूँ, तो आप अपने टेस्ट के हिसाब से शक्कर डाल सकते हैं। यहाँ पर खुबानी थोड़ी सी खट्टी होती है तो यहाँ पर आप अपने टेस्ट के हिसाब से शक्कर डाल लीजिए फ्रेंड्स। शक्कर डालने के बाद हम इसको अच्छे से यहाँ पर मिक्स कर लेंगे इस तरीके से।
तो देखिए अच्छे से हमने इसको मिक्स कर लेना है और इसको हमने हाई फ्लेम पर ही पकाना है फ्रेंड्स। यहाँ पर हमें इसको मीडियम टू लो फ्लेम पर बिल्कुल भी नहीं पकाना है, हाई फ्लेम पर ही हमें इसको पका लेना है। तो यहाँ पर फ्रेंड्स मैं इसको साबित कुर्बानी बना रही हूँ। तो देखिए यहाँ पर इसमें डाल लेंगे हम दो से तीन ड्रॉप यहाँ पर मैं रसबेरी कलर डाल रही हूँ। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आप चाहे तो ऑरेंज जो फ्रूट कलर आता है वो भी इसमें डाल सकते हैं फ्रेंड्स यहाँ पर। तो देखिए यहाँ पर इसको मैंने अच्छे से मिक्स करते हुए पका लिया है। अब इसको हाई फ्लेम पर पका लेंगे हम और पाँच मिनट के लिए। तो देखिए फ्रेंड्स अच्छे से मैंने इसको पका लिया है और पाँच मिनट के लिए मैंने इसको हाई फ्लेम पर पका लिया है। तो देख सकते हैं इतना सा शीरा इसमें रख रही हूँ मैं, ताकि ये ठंडी हो जाएगी तो थोड़ी सी थिक हो जाएगी अच्छे से। तो यहाँ पर इसका फ्लेम को बंद कर लेंगे और इसको रूम टेम्परेचर आने के बाद मैं इसको फ्रिज में रख दूँगी तकरीबन दो से ढाई घंटे के लिए। जब ये अच्छे से ठंडी हो जाएगी तब मैं आपको बताऊँगी। तो देखिए फ्रेंड्स इसको रूम टेम्परेचर आने के बाद मैंने फ्रिज में रख लिया था। ये अच्छे से बहुत अच्छे से ठंडी हो गई है। तो यहाँ पर ये अच्छे से थिक भी हो गई है। तो देखिए अब हम यहाँ पर इसको सर्व कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर एक बॉल ले लिया है मैंने और यहाँ पर एक ब्रिटानिया का केक ले लिया है। जो जो सादा वाला केक आता है आप वो भी ले सकते हैं। तो ये केक डालने से ये बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा फ्रेंड्स इसमें खुबानी के मीठे में। तो यहाँ पर मैंने एक बॉल में सारा केक रख लिए है। अब इस पर इसके ऊपर से डाल लेंगे हम मीठा खुबानी का मीठा डाल लेंगे इसके ऊपर से। तो देख सकते हैं फ्रेंड्स ये ठंडा होने के बाद कितना अच्छे से थिक हो जाएगा, इस तरीके से थिक हो जाएगा। तो देखिए सारे खुबानी को हम इसके ऊपर से डाल लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स सारा खुबानी का मीठा मैंने डाल लिया है इसके ऊपर से। अब यहाँ पर हम थोड़ी सी फ्रेश क्रीम डाल लेंगे। आप चाहे तो इसकी जगह मिल्क मेड भी डाल सकते हैं फ्रेंड्स यहाँ पर। अब इसके ऊपर डाल लेंगे हम यहाँ पर आइसक्रीम डाल रही हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स जब सर्व करते हैं तभी आप आइसक्रीम डालिए, बहुत ही मज़े का लगता है ये मीठा इस तरीके से आइसक्रीम डालकर खाने। अब देखिए फ्रेंड्स जो बादाम हमने रखे थे वो बादाम हम इसमें डाल लेंगे। तो बहुत ही ज़्यादा मज़े का बनी बना था फ्रेंड्स ये, यकीन मानिए बहुत ही ज़्यादा मज़े का था। आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिए और मुझे कमेंट्स में बताइए कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। फ्रेंड्स अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर से subscribe कीजिए। इंशाल्लाह बहुत ही जल्द इसी तरह की कोई आसान और मज़ेदार रेसिपी आपके साथ शेयर करूँगी। तब तक के लिए दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।